पराला चिकन, एक ठेट चावल, 120 रुपिया, ये अब हमारा गरम मसाला जा चुका है, प्यास को रेडी करके रखा गया है, चिकन को अवास किया जा रहा है, देख सके हैं याँ पर, चिकन भी बनकर रेडी हो चुका है, इस अब प्यास जा रहा है, अच्छे को लेटी का चावल चिकन हर एक चीच का साइस काफी बड़ा बड़ा रखते हैं ना चिकन डाल दिए हैं ग्रेवी होटा लाली जेगा तो दो पिस चीकन ठेकर एक लट चावल एक सो दोस्तों स्वागत थे आपका एक नई वीडियो में आज मैं आपको लिकाया हूँ खगडिया सहर के एक ऐसे होटल पे जहां का चिकन काफी टेस्टी होता है लोकेशन की बात परे तो मैं भी खड़ा हूँ खगडिया सहर के लक्ष्वी स्रीवा रूट पर तो चलिए चलते हैं होटल पर और दिखलाते हैं यहां की चिकन को किस तरीके से तयार किया जाता है चिकन बन रहा है चिकन के लिए सरसो का ओईल डाला गया है कढ़ाई में थोड़ा सा तिल गरम होने के बाद फोरन डाले गया है गरम मसाला है जीरा है बड़ी एलाइची छोटी एलाइची चेत पत्ता और लाल विर्च सब को रेठी करके रखा गया है गरम होने के बाद इस अब हमारा गरम मसाला जा चुका है खोरन के लिए और यहां पर प्यास को रेडी करके रखा गया है कितना केजी प्यास होगा? यह जे आठ केजी प्यास होगा कलर चेंज होने के बाद प्यास डाल लेगी है ना दीख सकते हैं अब प्यास जा रहा है कितना चेंज बनाएंगे अभी? लेख साथ को चिकन को वास किया जा रहा है देख सके हैं यहां पर साथ केजी चिकन है यहां पर इसको साफ किया जा रहा है वास किया जा रहा है तो जाकर ग्रेवी में डाला जाएगा इसी चिकन को लभग 20 मिनेट हो चुका है अब इसमें नमक डाल रहे हैं स्वादनुसार प्याज गलने में प्याज काफी हद तक गल चुका है अब इसमें लसून का पेश्ट डाल रहे हैं यहां पर चावल रखावाई कौन सा चावल है कैलासा कैलासा चावल है अच्छे क्वालेटी का चावल है एक दम फ्रेश्ट चावल है साथ केजी चिकन में साथ केजी प्याज डाला जाता है यह हल्दी पोडर डाल दिया है यह मिर्शी पोडर डाल रहे हैं जीरा मृड़ जीरा मृड़च प्योंक अग्रड्स आप सारे को मिक्स किया जाए गा मिलाया जाए गा MARY बड़ी देर और इसको ऊप्वूजा जाए गा-पा क्या जाएगा इसके और इसमें चिकन जाएगा कब जाकर इसका ट्रेंभी लगेगा चिकन का नीव मयूर होटल का मेनू दिखा हुआ है क्या प्राइस है आप तेख सकते हैं मतन चावल चिकन हर इक चीछ का प्राइस यहां पर लिख दिये हैं 60-70% प्याज कर चुका है लगातार इसको कम से कम एक घंटी से भूजा जा रहा है गया कि साइस काफी गडा बडा रखते हैं ना इसको काटें गें की सीधिये ताल देंगें है सहीधा चिकन का ग्रेवी लगवक तियार हो चुका है दो डाई घंटा फ्राइ करने के बाद प्याज बिल्कुल गल चुका है आप कलर लेख सकते हैं काफी कलर चिल हो चुका है अब ग्रेवी बन चुका है अब इसमें चिकन जाएगा इसमें चिकन डाल दिये हैं ग्रेवी बिल्कुल तियार हो चुका था कम सी कम दो से धाई घंटा ग्रेवी को तियार होने में लग गया था उसके बाद चिकन डाल दिये हैं चिकल डानने के बाद और कितना देर लग जाएगा इस वो गल्ले में आदा घंटा लग जाएगा आदे गंटी के बाद ये अपना चिकन करी रेडी हो जाएगा क्योंकि इसका ग्रेवी बिल्कुल तयार हो चुका है और ये भिंडी की सब्जी है ना चाहिए ये भिंडी की सब्जी है सद्म चेंज होता है राज सब्जी मतब रोज चेंज करते हैं ना जी देख सकते हैं चिकन भी बनकर रेडी हो चुका है और साइज देख सकते हैं कि इतना बड़ा पीस है एक पिस का क्या रिट पर जाएगा कराग चाहिए यहान ऑगद नबडर ऐसका होचा सब्सक्राइब को फाराय लेग परेश लेए लेए आ।ो फारायली यहापर पीस मिल जाता हैं आप जो सब्सक्राइब जो चोईस पे मिल जाता है आपको और काफी बड़ा पीस है इस फ्राइब कर लेना चाहेंगे तो फ्राइब कर के भी देते हैं या तो फिर यह ग्रेवी में भी में ले सकते हैं पार 120 में दो पीश चीकन देते हैं और लेए चावल है या फिर लिए लिमिट है चोट आला पिस अगर एका चावल लेना चाहेंगे और उसका क्या प्राइस परेगा 30 रुप्य प्लैट है 30 रुपय अभिए जिसे कि देख सकते हैं काफी अच्छा अच्छा कलरफूल चीकन का आ रहा है आप माली गया विजा खाल्पी हो गया भीजा आप अप्सक्राइब इच्छाइब गया इस अब कर दो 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 प्रेज़ अब करेंग है